नमस्कार एक्पर फिट्सैस वागेथा आपका उके क्रेजिट में और आज आपके सामने जिस बिजनेस को लेकर हम आये हैं उसके बारे में कमेंट बोक्स में लगतार हमारे को questions पूछे जा रहे थे कि हमें कौपी किताबों के बिजनेस के बारे में बताईए और साथ ही करना चाहें तो क्या यह बिजनस प्रॉफिटेबल रहेगा या नहीं तो अगर आप भी बिजनस शुरू करने की सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को अंस्तक देखिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप किस तरह के और व हो चुके हैं तरन्नम कॉपी मैनुफेक्टरिंग यूनिट में और यहां पर मौजूद हैं बहुत बीजी लग रहे हैं और ओनर है इस यूनिट के विपुल सिंगल विपुल आपका बहुत स्वागर है थैंक यू विपुल सबसे पहले तो यही जाना चाहूंगी कि आपको यह मुनाफा हो रहा हुगा इसलिए आपने इक करने की सोची तो किते परसेंट मान के चलूंगी आपको इस बिजनस में मुनाफ़ा हो जाता है 10 to 15% किते workers हैं आपके इस मिल में मर पस 9 नौ जाने हैं तो महीने का कितना पूरा खड़्चा मशीन को लेकर वर्कर का खड़्चा कितना हो जाता है फिफ्टी तू सिक्सी थाउजन अगर मैं बात कुरू चोटे बिजनस के लिए अगर स्टेशनरी का कोई बिजनस शुरू करना चाहे तो आपको लगता है कि यह प्रॉफिटेबल है बिल्कुल है अगर कोई शुरू करना चाहता है बिजनस तो आप्रॉक्सिमेली दो से तीन लाग के विश में शुरू हो जाता ही तो शुरू हो जाता है तो सेशनरी का बिजनस बाकि अनुफिक्शन यूनिट है उसके लिए आपको बीश से पच्चेस लाग कर चाहे है इस बाकिशने बिजने करता है किस टाइप का बिजनस नगाना चाहते हैं तो इसकी धाइक रोड की है वह फुली आटमेटिक मशीन होती है अगर किशे को इनिशियली शुरू करना हो तो आपको लगता है कि 10-15 लैक्स 15 15 लैक्स का कम से कम आपको चाहिए है यह सिजनल बिजनेस यह बारा महीनी है 12 मैंने मेंनिस इस जनरी तो मार्च क्यकिंकि सहे rhyme, बच्छो का स्कूल Google नईख लगती है तो उस थाइम नई नोट्बुक्स को अर रिस्क ट्र कितना है इस बिजन्स को रिस्क ट्र इसक टेना है तो कभूए नाइसन्स कोई नहीं है सर्सके लिए जीए टी गंवर्मन्ट गवर्में एक जिस बता है जो लीगल काम करने के लिल्ग वह ज़ाहिये है तो जीए सी नमशनारी बस और दो कुछ इस बिजनस के लिए खादी के थुरू होता है लोन, खादी स्पोर्ट करता है उसमें सबसीडिज भी देते हैं वह आप उन लोगों को क्या सजेस्ट करना चाहेंगे जो इस बिजनस को इनिशनल लेवल पर शुरू करना चाहते हैं जो छोटे बिजनस अंटरपरॉनायर्स हैं शुरू करना चाहते हैं कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है चलने वाला बिजनस है खराब होने वाली कोई चीज नहीं है हमारे पास परिशेबल कुछ नहीं है जो जल्दी खातम हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं जो भी जो भी चाहते हैं आप जैसे स्कूल के साथ डि आप मुझे जल्दी से कुछ बिसनेस टिप्स बता दीजे मैनत करो मांदारी से काम करो अपना चलेगा ऐसा नहीं है कुछ भी और रिस्क से ना डरो तो यह थे विपल इस इनके फादर संभालते थे और अब इनके फादर कह रहे हैं कि वो रिटार्मेंट एच में पहुंच गया है इसलिए उन्होंने अपने लड़के को यह बिजनस थमा दिया है और जैसा कि विपल ने कहा कि किसी भी बिजनस को आप शुरू करते हैं तो उसमें रिस्क फैक्टर तो जरूर होता है तो ध्यान रखिए रिस्क इतनी चिंता ना कीजिए बस इमानदारी और मेहनत और जो चीज है सबसे जरूरी आपकी विल पावर जो आप करना चाहते हैं अगर आप उसको करेंगे तो आप जरूर काम्याब होंगे तो चलिए एक बार फिर से आप से यह को होंगे कि वीडियो को लाइक कीजिगा कमेंट कीजिगा सब्सक्राइब कीजिगा और बेल आइकाउन का बटन जरूर दबाएगा थैंक यू